हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका आज के वीडियो में। आज हम आप लोगों को कराने जा रहे हैं history का टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, जो आप लोगों को बिहार बोर्ड के सेंटअप एग्जाम और एनुअल एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि बाबू आप लोगों को पता है कि बिहार बोर्ड पिछले दो दो सालों की तरह सौ objective question पूछता है और उसमें से पचास आप लोग को उत्तर देना है, ठीक ना। तो हम यहाँ पे आप लोग को सौ objective का एक संग्रह लेके आए हैं, जो कि आप लोग को पिछले के प्रीवियस ईयर से जो कि क्वेश्चन दिया गया है और कई प्रकार के जो अभी न्यू Modal set आए हैं, जो कि कल जितने भी मतलब कि Modal set इधर निकल रहे हैं बाबू, उससे हमने क्वेश्चन को तैयार किया है, ठीक ना। तो यहाँ पे आप लोग को हम प्रत्येक क्वेश्चन को डीपली बताने वाले हैं, ठीक ना, कि प्रत्येक क्वेश्चन को डीपली बताने वाले हैं। और जैसा कि पिछले भी कई वीडियो में हमने आप लोग को पूरा डिफिनेशन करके बता रहा था, एक एक objective, जितने भी चार objective हैं प्रत्येक objective के बारे में हमने बताया था आप लोग को, तो सेम इसका भी आप लोगों को करना है, यहाँ भी हम बता रहे हैं, ठीक ना। तो आप लोगों को करना क्या है, अपने दोस्तों के पास जल्दी जल्दी शेयर कर, कर दीजिए, ठीक ना। जो भी आप लोगों के फ्रेंड है, जो भी मतलब कि जो भी बच्चे हैं आप लोगों के दोस्त, वो भी कोई छूटना नहीं चाहिए, ठीक ना, ताकि तब सबके पास ये वीडियो पहुँचे objective का और सारे बच्चे बिहार से सफल हो, ठीक ना। बिहार को बदनाम नहीं होने देना है बाबू, ये लक्ष्य लेके चलना है, ठीक ना। तो आप लोग दोस्तों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, कमेंट सेशन में जवाब जरूर दीजिएगा अगर आप लोग को क्वेश्चन का आंसर पता है, ठीक ना। नहीं भी पता है तो वीडियो कैसी लगी इसका जवाब देना है, ठीक है। तो thank you so much, शुरू करते हैं पहला वीडियो, ठीक ना। पहला क्वेश्चन है बाबू कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी। तो बाबू आप लोगों को बता दें कि हड़प्पा सभ्यता की अगर सबसे महत्वपूर्ण विशेषता पूछे तो वह थी नगर योजना के बारे में, ठीक ना। क्या नगर योजना के बारे में, तो क्या हो जाएगा option A will be answer. जैसा कि आप लोगों को पता है कि सब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है कि हड़प्पा सभ्यता के नगर योजना के बारे में लिखिए। तो हड़प्पा सभ्यता के नगर योजना के बारे में हमें क्या लिखना पड़ता है, वहाँ का सड़क व्यवस्था, वहाँ की घर की किस दिशा में था, ठीक ना, वहाँ की नाली व्यवस्था, वहाँ का स्नानागार, वहाँ का अन्नागार, ये सब हम लोग के बारे में लिखना पड़ता था। मतलब कि एक तरह से बोले तो सड़क, रोड सिस्टम और ड्रेनेज सिस्टम, ठीक ना, ड्रेनेज सिस्टम हम लोग के बारे में बताना पड़ता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पे हम ध्यान देते हैं। दो नंबर क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता का शासन किसके हाथों में था, ठीक ना। क्वेश्चन है बाबू दो नंबर कि हड़प्पा सभ्यता का शासन, यहाँ का जो मतलब कि शासन था वो किसके हाथों में था। तो यहाँ तो कोई राजा का कोई प्रमाण नहीं मिला है, ठीक ना। हड़प्पा सभ्यता में राजा होने का कोई प्रमाण नहीं मिला है और ना ही कोई मतलब कि राज शासन का कोई प्रमाण मिला है। तो यहाँ हमने व्यापारी को चूज किया है, ठीक ना, कि यहाँ पे जो शासन था वो व्यापारियों के हाथ में था, ठीक ना। चलिए तीन नंबर प्रश्न पर ध्यान देते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्या था, ठीक ना। हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्या था, तो बता दे बाबू आप लोगों को कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का जो मुख्य कारण था वो था बाढ़। क्या था? बाढ़ था, ठीक ना। तो थ्री का क्या हो जाएगा, सी will be answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी will be answer. देखिए वो कहें कि क्वेश्चन इसका आप लोग डी उपरोक्त सभी मारते होंगे, लेकिन डी मत मारिएगा क्योंकि बाह्य आक्रमण हुआ था, ठीक ना। बाह्य आक्रमण हुआ था, आर्य आए थे और हड़प्पा वासी से मतलब कि युद्ध हुआ था, लोग उसको मारे थे, लेकिन भूकंप नहीं आया था। भूकंप के जगह पे हमें प्राकृतिक आपदा बाढ़ आया था और महामारी आया था, ठीक ना, पेंडेमिक आया था, ठीक ना। तो हम यहाँ भूकंप ये नहीं आया था।
बाढ़ आया था, महामारी आया था, बाढ़ आक्रमण हुआ था, ठीक ना। तो अगर क्वेश्चन ये करता है कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्या है, ठीक ना, मेन रीजन पूछता है, तो हम क्या मारेंगे, बाढ़ को मारेंगे, क्या बाढ़ को मानेंगे, ठीक ना। चलिए फोर नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम किस स्थल की खुदाई की गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, आप लोग को इस क्वेश्चन को भी वी आई क्वेश्चन मानना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, कि हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम किस स्थल की खुदाई हुई थी। तो बता दे बाबू कि हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु घाटी सभ्यता कहा जाता है और इसमें सबसे पहले खुदाई हुई थी हड़प्पा की। किसके? हड़प्पा की खुदाई हुई थी, जिसका खुदाई 1921 में हुआ था, ठीक ना, 1921 में हुआ था इसकी खुदाई। और इसको मतलब कि इसको खोजने वाले का नाम था दयाराम साहनी, ठीक ना, किसका नाम था? दयाराम साहनी। तो आप लोगों को पता हो गया कि हड़प्पा सभ्यता में सर्वप्रथम की खुदाई किसकी हुई थी, तो हड़प्पा की। और हड़प्पा की खुदाई कब हुई थी, तो 1921 ईस्वी में। कौन मतलब कि इसका खोज किया था, तो दयाराम साहनी ने किया था, ठीक ना। अगर हम मोहनजोदड़ो की बात करते हैं, ठीक ना, आते हैं यहाँ पे, अगर हम मोहनजोदड़ो की बात करते हैं, ठीक ना, तो मोहनजोदड़ो की खुदाई किसने किया था, मतलब इसकी खोज किसने किया था, तो राखल दास बनर्जी ने किया था, आर डी बनर्जी, जो कि नाम हम लोग कभी कभी पढ़ते हैं। राखल दास बनर्जी कब किए थे, तो 1922 ईस्वी में किए थे, ठीक ना, 1922 ईस्वी में किए थे, ठीक ना। अगर हम लोथल की बात करते हैं बाबू, अगर हम लोथल की बात करते हैं, लोथल की, तो लोथल आपका गुजरात में पड़ता है, ठीक ना, कहाँ पड़ता है, गुजरात में, यह गुजरात में होता है। और यहाँ से गोदीवाड़ा का प्रमाण मिला है, गोदीवाड़ा, गोदीवाड़ा का मतलब होता है कि जहाँ से जहाज़ों से सामान को आयात निर्यात किया जाता है, सामान व्यापार के लिए जाता है, ठीक ना, पानी का जहाज़। तो यहाँ से गोदीवाड़ा का प्रमाण मिला है, यहाँ से युगल समाधान का प्रमाण मिला है, ठीक ना, लोथल से। यहाँ से हाथी का दांत भी मिला है जो कि गुजरात में है, भोगवा नदी के किनारे, ठीक है। अगर हम कालीबंगान की बात करें, अगर हम कालीबंगान की बात करते हैं तो कालीबंगान बाबू आपका राजस्थान में है, ठीक ना, कहाँ है, राजस्थान में है, गंगानगर में सरस्वती नदी के किनारे स्थित था, ठीक ना। और यहाँ से जूते हुए खेत का प्रमाण मिला है, मतलब कि ऐसा खेत मिला है जो कि जूता हुआ था, ठीक ना। तो चार नंबर क्वेश्चन का टोटल ऑप्शन क्लियर हो गया, ठीक ना। अब पता भी चल गया। पाँच नंबर पे ध्यान देते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला है। तो हमने अभी बाबू ऊपर के क्वेश्चन में objective में बताया था कि लोथल से हमें बंदरगाह मिला है। हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह यानी कि गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो हड़प्पा सभ्यता में लोथल से मिला है। Option A will be answer. अब एक बंदरगाह क्या होता है, बंदरगाह का मतलब होता है कि जहाँ से पानी के जहाज से सामान को आयात और निर्यात किया जाता है उसे हम बंदरगाह कहते हैं, ठीक ना। तो ये हड़प्पा सभ्यता में लोथल में पाया गया था, गुजरात के पास, गुजरात के में ये लोथल है, ठीक है। चलिए, कालीबंगान में जूते हुए खेत मिले थे, मोहनजोदड़ो में पुजारी का सिर मिला था, स्नानागार मिला था, हड़प्पा में आर एच थर्टी कब्रिस्तान मिला था। ये क्वेश्चन पूछता है बाबू कि आर एच थर्टी कब्रिस्तान कहाँ से मिला था, तो आर एच थर्टी कब्रिस्तान हड़प्पा से मिला था, ठीक ना। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता में बंदरगाह कहाँ से मिला था, तो लोथल से मिला था, ठीक ना। ऑप्शन ए will be answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं, सिक्स नंबर क्वेश्चन कि मौर्य काल में टकसाल का प्रधान कौन था, ठीक ना। मौर्य काल में टकसाल का प्रधान कौन था? तो बाबू मौर्य काल में टकसाल का प्रधान पन्याध्यक्ष था, ठीक ना। कौन था? पन्याध्यक्ष, ठीक ना। कौन था? पन्याध्यक्ष। अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, सेवन नंबर क्वेश्चन बाबू यहाँ पे याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन कि मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? मौर्य वंश यह वही वंश है बाबू जिसका स्थापना ने चंद्रगुप्त मौर्य किया था। कम, कौन किया था? चंद्रगुप्त मौर्य किया था। 323 ईसा पूर्व में इसने इसका स्थापना किया था, ठीक है। तो मौर्य वंश की राजधानी कहाँ थी? तो पाटलिपुत्रा थी। कहाँ थी? पाटलिपुत्रा। लेकिन अगर क्वेश्चन आप लोग को आ जाए कि पाटलिपुत्र पुत्रा का निर्माण किसने किया था, तो पाटलिपुत्रा का निर्माण उदयन किया था। कौन किया था? उदयन किया था। कौन? उदयन किया था, ठीक ना। यह उदयन किस वंश का था? तो हर्यक वंश का था, ठीक है। अब कहेगा कि पाटलिपुत्रा किस नदियों के किनारे, मतलब किसका निर्माण हुआ है? पाटलिपुत्रा का किस नदी के किनारे निर्माण हुआ था? तो पाटलिपुत्रा का निर्माण गंगा, सोन और पुनपुन तीन नदियों के किनारे हुआ था, ठीक ना, याद रखिएगा। पाटलिपुत्रा का निर्माण किन नदियों के बीच हुआ है? तो गंगा, सोन और पुनपुन तीन नदियों के किनारे इसका निर्माण हुआ था। मौर्य वंश की राजधानी कहाँ है? पाटलिपुत्रा। पाटलिपुत्र का स्थापना किसने किया था? तो उदयन किया था। और यह किन तीन नदियों पर किया था? तो गंगा, सोन और पुनपुन के संगम पे किया था, याद रखिएगा। आठ नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि मौर्यकालीन राजा कलिंग कहाँ स्थित था, ठीक ना। मौर्यकालीन राज्य कलिंग कहाँ स्थित था, ठीक ना। आठ नंबर क्वेश्चन है। तो मौर्य राज्य कलिंग बाबू उड़ीसा में स्थित था, ठीक ना, उड़ीसा। और उड़ीसा की राजधानी कहाँ है अभी? भुवनेश्वर है, ठीक ना। कहाँ है? भुवनेश्वर है, ठीक है। चलिए नए नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मौर्य प्रशासन में समाहर्ता कौन था, ठीक ना। यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है वो कि मौर्य प्रशासन में समाहर्ता कौन था। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि राजकीय कर संग्रह जो अधिकारी था ना वो भी वही समाहर्ता था, ठीक है। चलिए दस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि मौर्य काल में ब्रह्मदेय क्या था, ठीक ना। मौर्य काल में ब्रह्मदेय क्या था, मतलब कि मौर्य काल के शासन में जो ब्राह्मण को जो दान देने वाली चीज़ थी वो क्या थी, ठीक ना। तो मौर्य काल के शासन में ब्राह्मण को, को ब्राह्मण को भूमि दान दिया जाता था, ठीक ना। ब्राह्मणों को क्या दान दिया जाता था? भूमि दान दिया जाता था। तो क्या होता है, हो गया हमारा ब्रह्मदेय हो गया, ठीक है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि अशोक ने महेंद्र एवं संघमित्रा को धर्म प्रचार के लिए कहाँ भेजा था, ठीक ना। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि अशोक ने महेंद्र एवं संघमित्रा को धर्म प्रचार के लिए कहाँ भेजा था। तो आप लोग को बता दे बाबू कि अशोक का महेंद्र और संघमित्रा दोनों बेटा बेटी थे, ठीक ना। अशोक के क्या थे? बेटे, पुत्र और पुत्री थे। तो इन्हें दोनों को कहाँ भेजा था? श्रीलंका में भेजा था। ऑप्शन डी will answer. कहाँ भेजा था? श्रीलंका में भेजा था धर्म प्रचार के लिए, ठीक है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि अशोक किस वंश का शासक था। अशोक किस वंश का शासक था? तो बाबू ऑप्शन इसका नीचे दिया होगा, लेकिन आप लोग बता देते हैं कि अशोक मौर्य वंश का शासक था। किसका? मौर्य वंश का शासक था, ठीक ना। किसका? मौर्य वंश का नीचे ऑप्शन होगा, देख लीजिएगा, ठीक ना। बारह का सी आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? मौर्य वंश का शासक था अशोक, मौर्य वंश का शासक था, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेरह नंबर। तेरह नंबर क्वेश्चन है वो कि अशोक किस बौद्ध भिक्षुक के प्रभाव से बौद्ध बना था? अशोक क्या कहता वो कि कलिंग युद्ध के बाद से उसका हृदय परिवर्तन हो गया और उसने जितने भी नरसंहार नरसंहार देखे थे उसका हृदय परिवर्तन हो गया और वहाँ उसने क्या किया कि बौद्ध उसके बाद से उसने धर्म की ओर उसका रुचि बढ़ी और आगे चल के उसने बौद्ध धर्म अपना लिया। तो यही क्वेश्चन है कि किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में आके उसने क्या किया था कि बौद्ध ले लिया था। तो तेरह का हो जाएगा बाबू आपका, तेरह का ऑप्शन ए हो जाएगा उपगुप्त के प्रभाव में आकर, किसके? उपगुप्त के प्रभाव में आया था। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि मौर्य काल में कलिंग की राजधानी कहाँ थी, ठीक ना। मौर्य काल में कलिंग की राजधानी कहाँ थी? तो वो मौर्य काल में कलिंग की जो राजधानी थी वो तोबली थी, ठीक ना। तोबली, इसका तोथली था शायद, ठीक ना, तोथली, आखिर ऐसे ही मैं तोबली करके या तोतली करके, ठीक ना, लेकिन ऑप्शन सी will answer है, ठीक है, क्या होगा? तोबली होगा, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छा, आप लोगों को कमेंट आंसर पता है तो कमेंट में जरूर जवाब दीजिएगा, ठीक ना। चलिए वीडियो कैसा जा रहा है सारा डेफिनेशन आप लोगों को, आर्यभट्ट कहाँ का निवासी था, ठीक ना। ये क्वेश्चन देखते हैं कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि आर्यभट्ट कहाँ का निवासी था। तो बता दे बाबू कि आर्यभट्ट जि, जि, जिन्होंने जीरो का आविष्कार दिया था भारत को, ये हमारे पाटलिपुत्र के निवासी थे। कहाँ के? पाटलिपुत्र के निवासी थे, ठीक ना। इन्होंने जीरो का आविष्कार पूरे दुनिया को बताया था, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम नगरीकरण कब हुआ था, ठीक ना। भारत का प्रथम नगरीकरण कब हुआ था? तो बता दे बाबू कि हड़प्पा काल से ही हुआ था, ठीक ना। हमारा जो हड़प्पा जो सभ्यता था वो नगरीकरण था, उसकी जो जो नगर योजना थी, जो सड़क व्यवस्था थी, जो नाली व्यवस्था थी, वो क्या था, मतलब कि एक शहर के जैसा ही था। वहाँ के जो जो शासन व्यवस्था था वो भी एक शहर के जैसा ही था। तो पहले क्या था? हड़प्पा, हड़प्पा काल, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि गीता रहस्य किसकी रचना है, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि गीता रहस्य किसकी रचना है, ठीक ना, किसकी रचना है गीता रहस्य। सत्रह नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, तो ये हमारे बाल गंगाधर तिलक की रचना है। गीता रहस्य किसकी रचना है? बाल गंगाधर तिलक की रचना है। चलिए अठारह नंबर प्रश्न पे ध्यान देते हैं कि गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं, ठीक ना। गीता के रहस्य पर, गीता के सॉरी गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं, तो अठारह के बाबू आपका हो जाएगा डी, ठीक ना। इस सभी लोगों ने गीता के महत्व पर विचार व्यक्त किए हैं। आप लोगों को तो विवेकानंद जी पूरा बढ़िया से परिचय होंगे, महात्मा गांधी ने भी इस पर विचार व्यक्त किए हैं और गंगाधर तिलक ने भी गीता पर महत्व विचार किए हैं, ठीक ना। तो सभी हो जाएगा। मनुस्मृति के रचयिता कौन है? उन्नीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि मनुस्मृति के रचयिता कौन है। तो आप लोग को बता दें कि मनुस्मृति के रचयिता मनु है। कौन है? मनु है, ठीक है। तो देखिए इसका ऑप्शन नीचे दिया हुआ है, लेकिन जान दीजिएगा कि मनुस्मृति के रचयिता कौन है? मनु है, ठीक ना। और वेद व्यास किस किसके रचयिता है? वेद व्यास आपके हमारे महाभारत के रचयिता है, ठीक है। मनुस्मृति के रचयिता कौन है? मनु है। Option number D will answer. देखिए यहाँ पे दिया दिया हुआ है, ठीक ना। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है कि महाभारत की रचना किसने की थी? महाभारत की रचना किसने की थी? तो बाबू हमने ऊपर बताया आप लोग को कि वेद व्यास जो थे उन्होंने महाभारत की रचना की थी, ठीक ना। और एक क्वेश्चन और यहाँ से आप लोग क्लियर कर लीजिएगा कि महाभारत का युद्ध कितने दिन दिन तक चला था? तो महाभारत का युद्ध अट्ठारह दिन तक चला हुआ था, ठीक ना। कितने दिन तक? अट्ठारह दिन तक।
चलिए, प्राचीन भारत के महाकाव्य का नाम क्या है, ठीक ना। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत के महाकाव्य का नाम क्या है, ठीक ना। तो इक्कीस का नंबर हो जाएगा बाबू ए will be answer, ठीक ना। रामायण और महाभारत ये हमारे प्राचीन भारत के महाकाव्य हैं, ठीक ना। रामायण और महाभारत क्या है, प्राचीन भारत के महाकाव्य हैं। चलिए ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। तो मनुस्मृति में बाबू आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है। कितने प्रकार का? आठ प्रकार का विवाह का उल्लेख किया गया है, ठीक ना। जिसमें से प्रथम चार विवाह को अच्छा विवाह माना गया है तथा नीचे के चार विवाह को असुर विवाह यानी कि राक्षसी विवाह माना गया है, ठीक ना। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन देते हैं। तेईस नंबर प्रश्न कहता है कि बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम उपदेश क्या कहलाता है, ठीक ना। तेईस नंबर क्वेश्चन बाबू बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा भी है, तो इसको आप लोग वीवीआई क्वेश्चन मांगे चलिएगा कि बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम उपदेश क्या कहलाता है। तो यह बाबू धर्मचक्र परिवर्तन कहलाता है, ठीक ना। बुद्ध भगवान ने जो सारनाथ में जो प्रथम उपदेश दिया था वो धर्मचक्र परिवर्तन कहलाया था, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। त्रिपिटक में कौन सा ग्रंथ आता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि त्रिपिटक में कौन सा ग्रंथ आता है। तो आप लोग बता दें कि त्रिपिटक में तीन ग्रंथ आते थे, ठीक ना। सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, ठीक ना। मतलब कि ये तीनों फॉलो कर रहा है, तो जब तीनों फॉलो कर रहा है तो क्या हो जाएगा, उपयुक्त डी, डी हमारा क्या हो जाएगा, will be answer हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि इनमें से कौन बुद्ध के प्रिय शिष्य थे, ठीक ना। बुद्ध भगवान के सबसे प्रिय शिष्य कौन थे, ठीक ना। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन बुद्ध भगवान के प्रिय शिष्य थे, ठीक ना। तो ट्वेंटी फाइव नंबर का आपका आंसर हो जाएगा आनंद जो थे, ठीक ना, वो बुद्ध भगवान के प्रिय शिष्य थे। कौन थे? आनंद। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं कि किसके शासन काल में बुद्ध धर्म का विभाजन हीनयान और महायान में हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू कि किसके शासन काल में बौद्ध धर्म का जो है कि विभाजन हो गया था वो भी हीनयान में और महायान में, तो वो था कनिष्क। कनिष्क के शासन काल में बौद्ध दो भागों में बढ़ चुका था, एक हीनयान और महायान, और फिर आगे जाके एक और हो गया, उसका नाम था वज्रयान, ठीक ना। तो टोटल मिला के बौद्ध धर्म तीन भागों में बढ़ चुका था, एक हीनयान, एक महायान, एक वज्रयान, ठीक ना। वज्रयान जो है कि पूर्णतः बौद्ध धर्म को ले डूबा था, ठीक ना। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं कि बुद्ध के गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है, ठीक ना। जो बुद्ध भगवान ने गृह अपना त्याग दिया था, घर छोड़ दिया था, तो उस घटना को क्या कहते हैं? तो जब घर छोड़ने की जो घटना होती है उसे महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। क्या? महाभिनिष्क्रमण की घटना कहते हैं। लेकिन जब बुद्ध भगवान की जब मृत्यु हो गई थी, तो जब मृत्यु हुई थी हुई थी तो उसको क्या बोलते हैं? महापरिनिर्वाण बोलते हैं, ठीक ना, महापरिनिर्वाण। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बुद्ध भगवान के घर त्याग की जो नीति थी, जो घटना थी, वो महाभिनिष्क्रमण हो जाएगा, ठीक ना। Option D will be answer, ठीक ना। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि गौतम बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ की थी। बौद्ध संघ की जो स्थापना किए थे गौतम बुद्ध, उन्होंने कहाँ किया था, बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ किया था? तो अट्ठाईस नंबर का आंसर आप लोग देखिएगा कि सारनाथ में किया था। कहाँ पे? सारनाथ में। Option A will be answer, ठीक ना। बहुत अच्छा बाबू, आप लोग अपने कमेंट सेक्शन में जवाब देते रहिए, ठीक ना।
चलिए अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आइन ए अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 29 नंबर क्वेश्चन है कि आइन ए अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया था। तो बता दे बाबू कि भूमि को यहाँ चार भागों में बांटा गया था। एक था पोलज भूमि, दूसरा छच्छर भूमि और तीसरा था बंजर भूमि और एक था परती भूमि, ठीक ना। चार प्रकार के भूमि बांटा गया था, छच्छर भूमि, पोलज भूमि, परती भूमि और बंजर भूमि, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आइन ए अकबरी के अनुसार बांटा गया था। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि अकबरनामा की रचना किसने की थी। अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो बाबू अकबरनामा का रचना अबुल फजल ने किया था। किसने किया था? अबुल फजल ने किया था, ठीक ना। अबुल फजल अकबर के नौ रत्नों में से एक रत्न था और इसने क्या किया था कि मतलब कि अकबरनामा की रचना किया था। अकबरनामा को तीन भाग में बांटा गया, खंड एक, खंड टू और खंड थ्री। खंड थ्री को आइन ए अकबरी कहा गया और आइन ए अकबरी को पांच भागों में बांटा गया था, याद रखिएगा, ठीक है। अगला इकतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी की रचना कौन थे, ठीक ना। तुजुक ए बाबरी कह रहा है कि बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी की रचनाकार कौन थे, ठीक ना। इकतीस नंबर, तो बाबू बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी की रचना बाबर खुद था, ठीक ना। क्या था? बाबर खुद था। तो थर्टी वन का क्या हो जाएगा? ए will be answer, ठीक है। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि कुतुबदी कुतुब मीनार का निर्माण किसने किसके स्मृति में किया गया था। कि यहाँ पे किसने हटा दीजिएगा, किसके हो जाएगा। कुतुब मीनार का जो निर्माण था वो किसके स्मृति में, किसके याद में जो है कि बनाया गया था, ठीक ना। तो आपका वो थर्टी टू का हो जाएगा बी नंबर, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ठीक ना। क्या हो जाएगा? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हो जाएगा इसका option B will be answer, ठीक ना। चलिए थर्टी थ्री पे आते हैं कि प्रथा की शुरुआत की थी, प्रथा की शुरुआत की थी। क्वेश्चन वो यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है कि कौन सी प्रथा की बात कर रहा है यहाँ पे, ठीक ना। लेकिन हम चलिए यहाँ पे कोई भी प्रथा ले लेते हैं, ठीक ना। यहाँ क्वेश्चन बाबू मिसप्रिंट हो गया है कि प्रथा की शुरुआत की थी, ठीक ना। पता नहीं चल रहा है कि किस प्रथा की बात हो रही है, लेकिन अगर हम इसको काट दे, शुरू शुरुआत अगर हम काट देते हैं, ठीक ना, यहाँ पे बंद कर देते हैं, ठीक ना, यहाँ दस लगा देते हैं कि दस प्रथा किसके को बंद किसने किया था, तो दस प्रथा को अकबर ने बंद किया था, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि ये क्वेश्चन है कि भूमि सुधार संबंधी जब्ती प्रथा किसने दी थी, ठीक ना। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भूमि सुधार संबंधी जब्ती प्रथा जो आया था अकबर के काल में, ठीक ना, वो किसने दिया था। नीचे ऑप्शन है बाबू चार, तो क्या हो जाएगा? टोडरमल हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए टोडरमल हो जाएगा, ठीक ना। जब्ती प्रथा टोडरमल टोडरमल ने दिया था, ठीक है। अकबर, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है, तो वो अकबर का मकबरा सिकंदरा में स्थित है। कहाँ पे? सिकंदरा में, ठीक है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अगला नंबर छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि अकबर का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक ना। आप लोग को बता दें कि अकबर का जन्म कहाँ हुआ था, तो थर्टी सिक्स का हो जाएगा अमरकोटक में हुआ था, ठीक ना। कहाँ पे? अमरकोटा में इसका जन्म हुआ था, ठीक ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, हुमायूं का ये बेटा था, ठीक है।
उन्नीस नंबर सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि किस मुगल शासक ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था? किस मुगल शासक ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था? तो वो सती प्रथा पर प्रतिबंध अकबर ने लगाया था। कौन लगाया था? अकबर ने। ये अकबर ने क्या कि सती प्रथा, दास प्रथा सब बंद किया था और इसने एक धर्म चलाया था, दीन इलाही धर्म, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, थर्टी एट नंबर की फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया था, ठीक ना। ये थर्टी एट नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा बाबू कि फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया था, ठीक ना। तो थर्टी एट नंबर का हो जाएगा बी, अकबर। फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया था? अकबर ने बनाया था, ठीक ना। अगले क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं थर्टी नाइन नंबर प्रश्न पे कि किस मुगल बादशाह ने झरोखा दर्शन की प्रथा की शुरुआत की थी, ठीक ना। झरोखा दर्शन, झरोखा दर्शन की प्रथा की शुरुआत की थी, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है। तो ये बाबू अकबर ने शुरू किया था। कौन किया था? अकबर ने शुरू किया था। झरोखा दर्शन का शुरुआत किसने किया था? अकबर ने किया था। अगला नंबर प्रश्न देखते हैं फोर्टी नंबर कि किस मुगल बादशाह ने संगीत पर प्रतिबंध लगाया था, ठीक ना। बताइए यहाँ पे संगीत पर ही प्रतिबंध लग गया था, ठीक ना, संगीत पर प्रतिबंध लग गया था। तो किस मुगल बादशाह ने संगीत पर प्रतिबंध लगाया था? तो वो था बाबू औरंगजेब। कौन था? औरंगजेब। बाबू औरंगजेब की कहानी कभी पढ़ने को मिले, हालांकि इंटर में तो बहुत कम पढ़ने को मिलेगा। इंटर में बाबू औरंगजेब के बारे में कुछ पढ़ना ही नहीं है, बस राजा कब बना और मरा कभी, थोड़ा सा एफिशिएंट पढ़ना है कि राजा कैसे बना ये पढ़ना है। तो आप लोग को कभी अगर बीए वगैरह में कोई चांस मिले आगे तो इसके बारे में पढ़िएगा तो पता चलेगा कि ये कितना क्रूर राजा था, ठीक है। चलिए आगे का क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। आप लोग ऐसे ही लाइव सेशन में बने रहिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, ठीक ना। और हाँ, जो अगर जो चीज़ यहाँ पे थोड़ा गलत होता है तो उस पर बारे में थोड़ा ध्यान दीजिए, ठीक ना, हालांकि गलत होता नहीं है। Forty eight, forty one number question देखते हैं कि हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है, ठीक ना। हम्पी जो नगर है वो किससे संबंधित है? तो बता दें कि वो तो विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है, ठीक ना। किससे संबंधित है? विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है, ठीक ना, विजयनगर साम्राज्य से संबंधित। अगर नीचे ऑप्शन है तो सही है, ठीक ना, है विजयनगर साम्राज्य है, डी ऑप्शन। तो क्या हो जाएगा हमारा फोर्टी वन का डी will be answer हो जाएगा, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं वो forty two number, forty two number question है कि विजयनगर की यात्रा पर आने वाला पहला विदेशी यात्री कौन था, ठीक ना। ये देखिए विजयनगर जो साम्राज्य था उस यात्रा पर आने वाला पहला विदेशी यात्री कौन था? तो बता दे बाबू कि यहाँ आने वाला पहला विदेशी यात्री निकोलो कोंटिन था। कौन था? निकोलो कोंटिन था। तो क्या हो जाएगा? Option A will be answer हो जाएगा, ठीक ना। क्या हो जाएगा? Option A will be answer हो जाएगा, ठीक है। ये देखिएगा फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि हम्पी को यूनेस्को द्वारा विश्व पुरातत्व स्थल किस वर्ष घोषित किया गया था? बाबू यूनेस्को द्वारा क्या होता है कि पुरातत्व स्थल घोषित किया जाता है, ठीक ना। मतलब कि जो पुरानी चीज़ें, जो पुरानी विरासत है ना अपने यहाँ या पूरे वर्ल्ड में, तो उसको घोषित किया जाता है ताकि उसका रख रखाव किया जा सके, ठीक ना। तो, तो हम्पी को कब यूनेस्को में जोड़ा गया था, ठीक ना। तो फोर्टी थ्री का हो जाएगा डी, नाइनटीन एटी सिक्स में जोड़ा गया था। कब जोड़ा गया था? नाइनटीन एटी सिक्स में, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में।
ठीक है, आप लोगों को पता है बाबू कि उन्नीस सौ छियासी में एक घटना हुआ था आपके देश में, अरुणाचल प्रदेश राज्य बना था उन्नीस सौ छियासी में, सतासी में गोवा बना था, ठीक ना, याद रखिएगा। उन्नीस सौ छियासी में क्या हुआ था, अरुणाचल प्रदेश राज्य बना था और उन्नीस सौ सतासी में गोवा को राज्य का दर्जा दिया गया था। और हम्पी को यूनेस्को में कब जोड़ा गया था, उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं चौबीस नंबर की बहमनी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी, ठीक ना। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि बहमनी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी, तो बहमनी साम्राज्य की राजधानी बिदर थी, ठीक ना, कहाँ थी, बिदर, ठीक ना, क्या थी, बिदर थी। फोर्टी फोर का हो जाएगा बी will be answer, ठीक है। चलिए नंबर पैंतालीस नंबर क्वेश्चन था कि तालीकोटा या राक्षस तंगड़ी का युद्ध कब हुआ था, ठीक ना। तालीकोटा का युद्ध ये, ये बाबू आप लोग को विजयनगर साम्राज्य पे हुआ था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पढ़िएगा कभी तो पता चलेगा कि कित-, ये कैसा था, ठीक ना। अचानक ये हमला हो गया था, ठीक ना, एक दिन पहले सब कुछ सही था, ये अचानक हमला हो गया था तालीकोटा का युद्ध। फोर्टी फाइव का हो जाएगा बी, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में ये युद्ध हुआ था, ठीक ना। और एक दिन अब वो सब कुछ उजड़ गया, रातों रातों देखते देखते सब कुछ उजड़ गया था, ठीक ना। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर की सूफी संतों के केंद्र को क्या कहा जाता है। सूफी संत, अ, सूफी, सॉरी, सूफी संतों के केंद्र को क्या कहा जाता है, ठीक ना। तो बाबू फोर्टी सिक्स का हो जाएगा आपका सी will answer, खानकाह कहते हैं। जहाँ पे सूफी संतों का जो केंद्र होता है ना उसे क्या कहते हैं, खानकाह कहते हैं, ठीक है। चलिए ये सब क्वेश्चन बाबू आपका भक्ति आंदोलन से क्वेश्चन है, पढ़े होंगे कि बुक तो पता चलता होगा। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि सूफी परंपरा में गुरु को क्या कहा जाता था, ठीक ना। तो बाबू गुरु को पीर कहा जाता था, क्या हो जाएगा फोर्टी सेवन का ए हो जाएगा, गुरु को पीर कहा जाता था और चेला को मुरीद कहा जाता था, ठीक ना। चेला को क्या कहा जाता था, मुरीद कहा जाता था। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि सूफी परंपरा में शिष्य को क्या कहा जाता था, अभी बताएं आप लोगों की मुरीद कहा जाता था, ठीक ना। फोर्टी एट का क्या हो जाएगा बी will answer, क्या कहा जाता था, फोर्टी एट का बी। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि भारत में चिश्ती सिलसिला के संस्थापक कौन थे। भारत में चिश्ती सिलसिला के संस्थापक कौन थे, तो बाबू फोर्टी नाइन का आपका हो जाएगा बी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। भारत में जो चिश्ती सिलसिला था उसका संस्थापक कौन थे, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे, ठीक ना। चलिए अगला नंबर पचास नंबर क्वेश्चन है बाबू कि किस सिख गुरु का जन्म पटना में हुआ था, ठीक ना। जो सिख गुरु थे उन किस सिख गुरु का मतलब कि पटना में जन्म हुआ था, तो गुरु गोविंद सिंह का जो जन्म हुआ था वो पटना में हुआ था। कहाँ पे हुआ था, गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो है कि पटना में हुआ था। यही मतलब कि इन्हीं का एक नारा है बाबू कि सवा, कि सवा लाख पे एक बाद एक मतलब कि भारी पड़ते हैं ये लोग, याद नहीं आ रहा कि इन, इनका क्या शहर था, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, इक्यावन नंबर कि किस विदेशी यात्री ने पुराणों का अध्ययन किया था। वो कौन सा विदेशी यात्री था जो हमारे पुराणों का अध्ययन किया था। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, तो इक्यावन का हो जाएगा ए, अल बरूनी जो था ना हमारे पुराणों का अध्ययन किया था। कौन, अल बरूनी हमारे पुराणों का अध्ययन किया था, ठीक है। चलिए बाबू फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं।
भारत में सती प्रथा को आंखों देखा हाल प्रस्तुत किया था, ठीक ना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, आप लोग पढ़े होंगे पूरा डीपली तो पता चलता होगा कि भारत में सती प्रथा को आंखों देखा हाल इब्न बतूता ने बयान किया था। कौन? 52 का हो जाएगा A will be answer, Ibn Battuta ने बयान किया था, ठीक है। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। 53 नंबर कि किताब उर रहला किसका वृत्तांत है, ठीक ना। तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि किताब उर रहला जो है उस किसका किसका यात्रा वृत्तांत है, तो वह है इब्न बतूता का। क्या हो जाएगा? इब्न बतूता का, option C will be answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं चौवन नंबर कि पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है, ठीक ना। चौवन नंबर क्वेश्चन है बाबू कि पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है, तो चौवन का हो जाएगा D will be answer, Chandbardai है, ठीक ना। कौन है? चंदबरदाई है, चंदबरदाई हैं इसके लेखक, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आप लोग कमेंट सेक्शन में जवाब देते रहिए, ठीक ना, और दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि सारे लड़के जुड़ जाएं, ठीक ना। जितने बच्चों का एग्जाम है यहाँ पे वो उन बच्चों के पास ये वीडियो पहुँच जाए, ठीक ना। चलिए शेयर कीजिए आप लोग जल्दी जल्दी, ठीक ना। वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। पचपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासक कौन थी, ठीक ना। दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासक कौन थी, तो वो थी बाबू रजिया। कौन थी? रजिया। तो हमारा पचपन का क्या हो जाएगा? पचपन का ए will answer हो जाएगा रजिया सुल्तान, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम अंतिम सुल्तान कौन था, ठीक ना। दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान जो है कि अंतिम सुल्तान कौन था, तो वो बता दे आप लोग को बाबू कि वो था इब्राहिम लोदी। कौन था? इब्राहिम लोदी, ठीक ना। और बता दें बाबू कि दिल्ली सुल्तनत सल्तनत के अंतिम सुल्तान जो था इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में 1526 ईस्वी में प्रथम पानीपत का युद्ध हुआ था और वहीं पे इब्राहिम लोदी की हार हुई थी, ठीक है। फिफ्टी सेवन नंबर संतावन नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं बाबू। संतावन नंबर क्वेश्चन है कि संताल विद्रोह कब हुआ था, ठीक ना। संताल विद्रोह कब हुआ था, तो बता दें बाबू आप लोग को कि संताल विद्रोह अठारह सौ पचासी में हुआ था। तिरपन दिया हुआ है लेकिन अठारह सौ पचासी में हुआ था, ठीक ना। अठारह सौ पचास सॉरी पचपन सॉरी पचपन अठारह सौ पचपन में हुआ था, ठीक ना। अठारह सौ पचपन हम पचासी बोले उसके लिए सॉरी आप लोग से, ठीक ना, पचपन हुआ था, ठीक ना। चलिए आकर देखते हैं। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था, ठीक ना। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था, तो बाबू हमने पिछले वीडियो में बताया आप लोगों को कि पुर्तगालियों ने गोवा पर 1510 ईस्वी में अधिकार किया था। ऑप्शन सी will be answer, ठीक है। कब अधिकार किया था? अब पंद्रह सौ दस ईस्वी में, ठीक ना। Option C will C will be answer, ठीक ना। उनसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत आने वाला पहला ईस्ट इंडिया कंपनी कौन था। भारत आने वाला पहला ईस्ट इंडिया कंपनी कौन था, तो उनसठ का आपका हो जाएगा बी will answer, पुर्तगाली था, ठीक ना। जो पुर्तगीज जो कंपनी थे, पुर्तगाली का जो कंपनी था ईस्ट इंडिया कंपनी, वही आया था हमारे भारत में पहला। साठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं बाबू कि किस वर्ष भारत की समुद्री मार्ग की खोज की, ठीक ना। किस वर्ष भारत का समुद्री मार्ग का खोज किया गया, तो बताए बाबू चौदह सौ अंठानवे में खोज किया गया था। कब? फोर्टीन नाइनटीन एट में इसका खोज किया गया था। साठ का क्या हो जाएगा? साठ का डी will be answer, ठीक है। बहुत ही बहुत बढ़िया। इकसठ नंबर क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, ठीक ना। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो बाबू यहाँ पे आपका हो जाएगा वारेन हेस्टिंग था, ठीक ना। कौन था? वारेन हेस्टिंग था, प्रथम गवर्नर जनरल था।
चलिए 62 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे वो ध्यान दीजिएगा, अब गवर्नर जनरल का जो क्वेश्चन है ये, ये मॉडर्न हिस्ट्री का जो भी क्वेश्चन आ रहा है इस पर आप लोग को ध्यान देना योग्य बात है, ठीक ना। Forty two, sixty two number question देखते हैं कि बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना किसने की थी? बंगाल में जो कि द्वैत शासन की स्थापना किसने किया था? तो ये बाबू लॉर्ड क्लाइव ने किया था। कौन किया था? लॉर्ड क्लाइव ने किया था द्वैत शासन का स्थापना, ठीक है। चलिए ये देखिएगा कि स्थायी बंदोबस्त की साथ किसने की थी, शुरुआत किसने की थी बाबू? क्वेश्चन है कि स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत किसने की थी, साथ लिखा हुआ है, ठीक ना। तो किसने किया था? तिरसठ का आपका हो जाएगा, हमको लगता है कि ए will be answer हो जाएगा, ठीक ना, कर्नवालिस हो जाएगा। स्थायी बंदोबस्त किसने शुरुआत किया था? कर्नवालिस ने ही शुरुआत किया था, ऑप्शन ए will be answer, ठीक ना। चौंसठ नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी, ठीक ना। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 64 नंबर क्वेश्चन है। तो हमको लगता है कि सेवनटीन, अ, सेवेंटी थ्री में, ठीक ना, 1773 में इसका स्थापना हुआ था कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय का, ठीक ना। बहुत ही बढ़िया, आप लोग भी कमेंट सेक्शन में जवाब देते रहिए, ठीक ना। दोस्तों को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक ना। पैंसठ नंबर क्वेश्चन देखिए बाबू, बने रहिए आप लोग क्वेश्चन। यहाँ जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, जो भी नए नए क्वेश्चन, अब जो मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन आएंगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया आप लोग के एग्जाम के व्यू से, ठीक ना। क्योंकि आजकल एंशिएंट हिस्ट्री को छोड़ा, छोड़ दिया गया है, ठीक ना। एंशिएंट हिस्ट्री में सिर्फ हड़प्पा को लिया गया है, बाकी सारा क्वेश्चन आता है वो मेडवल से और मॉडर्न से, ठीक ना। तो हमें मॉडर्न पे ध्यान देना जरूरी है। 65 नंबर क्वेश्चन है कि स्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? स्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो वो बंगाल में लागू किया गया था। कहाँ? बंगाल में लागू किया गया था। स्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया था? बंगाल में लागू किया गया था, ठीक ना। छियासठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई की चिता के पास किसने कहा था कि यहाँ सोई हुई महिला विद्रोहियों में एकमात्र मर्द थी? किसने कहा था कि ये जो महिला, अ, जो चिता जल रहा है यहाँ पे सोई हुई महिला यह एक अकेला मर्द थी? तो 66 का हो जाएगा डी will be answer heroes. यहाँ पे वो यूरोज दिया हुआ है, लेकिन क्या हो जाएगा? हीरोज हो जाएगा। आप लोगों ने सुना है ना कि पर पीछे हीरोज आ गया, हाई घिरी अब रानी थी, ठीक ना। सिक्स क्लास में पढ़े होंगे झांसी की रानी में। सड़सठ नंबर क्वेश्चन देखिएगा, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखा है, ठीक ना। द ग्रेट रिवोल्ट पुस्तक नामक पुस्तक किसने लिखा है, ठीक ना। तो वो आपका सड़सठ का हो जाएगा ए will be answer, ठीक ना, अशोक मेहता हो जाएगा, ठीक ना। कौन हो जाएगा? अशोक मेहता। कि द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखा है, तो क्या हो जाएगा? अशोक मेहता हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। 68 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, ठीक ना। जब अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था भारत में, तो उस समय भारत का गवर्नर, अथी, गवर्नर जनरल कौन था, ठीक ना। तो 68 का बाबू आपका हो जाएगा कैनिंग था। कौन था? लॉर्ड कैनिंग था, ठीक ना, कैनिंग था। Option D will be answer, ठीक है।
सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के प्रमुख नायक कौन थे? बिहार में अठारह सौ सत्तावन के प्रमुख नायक कौन थे? तो वो बिहार में अठारह सौ सत्तावन के प्रमुख नायक वीर कुंवर सिंह थे। कौन थे? वीर कुंवर सिंह। लेकिन क्वेश्चन अगर पूछ दे बाबू कि पटना के कौन थे, ठीक ना, कि पटना में किसने इसका नेतृत्व किया था, तो पटना में किसने किया था? पीर अली किए थे। कौन किया था? पीर अली किए थे। कौन था? पीर अली। और पूरे बिहार से कौन किया था? कुंवर सिंह ने किया था, वीर कुंवर सिंह ने, ठीक ना। उस समय इनका 83 हो गया था, 80 वर्ष हुआ था। अठारह सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किस तिथि को शुरू हुआ था? सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था वो किस तिथि को शुरू हुआ था, ठीक है। तो ये बाबू आपका हो जाएगा दस मई को शुरू हुआ था। कब हुआ था? ऑप्शन ए will answer, दस मई को शुरू हुआ था, ठीक है, दस मई को शुरू हुआ था। ये देखते हैं सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने क्रांति कहा, ठीक ना। किसने कहा था कि यह एक क्रांति, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को क्रांति किसने कहा था? तो कार्ल मार्क्स ने कहा था। किसने? कार्ल मार्क्स ने कहा था कि यह एक क्रांति है, ठीक ना। चलिए सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं कि पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? हमने बता दिया बाबू आप लोग को ऊपर ही कि पीर अली ने किया था। पटना में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो पीर अली ने किया था। लेकिन क्वेश्चन पूछ देगा कि बिहार से किसने किया था? तो वीर कुंवर सिंह ने किया था, ठीक ना। चलिए पीर अली ने किया था। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो भारत आने वाला पहला पुर्तगाली था बाबू वास्को डी गामा, जो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था, ठीक ना, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। लेकिन अगर क्वेश्चन फिर पूछ देगा बाबू कि वास्को डी गामा भारत दोबारा कब आया, तो पंद्रह सौ दो ईस्वी में आया था, ठीक ना। अगर दोबारा पूछ दे तो पंद्रह सौ दो ईस्वी में। क्वेश्चन पूछ देगा कि भारत में प्रथम पुर्तगाली कौन आया था, तो चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा आया था। लेकिन क्वेश्चन पूछ देगा कि वास्को डी गामा दोबारा भारत में कब आया था, तो पंद्रह सौ दो ईस्वी में आया था, याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछता भी है, ठीक ना। ये देखिएगा सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो बाबू बता दें कि गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में स्थित है, जिसका निर्माण नाइनटीन वन वन में किया गया था। कब? नाइनटीन वन वन से ग्यारह में किया गया था। और यह गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया था किसके लिए? तो जो ब्रिटेन के जो राजा थे ना जॉर्ज पंचम और उनकी पत्नी मैरी, उनके स्वागत के लिए हम मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किया था उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी फाइव नंबर। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है बाबू कि फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है, ठीक ना। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है, तो यह बाबू कलकत्ता में स्थित स्थित है। कहाँ? कलकत्ता में, कोलकाता में यह स्थित है फोर्ट विलियम। बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन में ध्यान देते हैं कि सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? तो वो सात द्वीपों का नगर हम मुंबई को कहते हैं। किसे? मुंबई को कहते हैं। सात द्वीपों का कह रहे हैं ना, लेकिन क्वेश्चन आएगा कि सात टापुओं का शहर किसे कहा जाता है, तो सात टापुओं का शहर मुंबई को कहा जाता है, याद रखिएगा। सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि विक्टोरिया टर्मिनल किस शैली की है। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि विक्टोरिया टर्मिनल किस शैली की है, तो बाबू नौ गठित शैली की है, ठीक ना। Option B will be answer, ठीक ना, बहुत बढ़िया।
क्या हो जाएगा? Option B will answer. Seventy eight देखते हैं कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? वो तो गेटवे ऑफ इंडिया निर्माण उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था। इसका निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, कोई बात नहीं। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि अंग्रेजों ने शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी कब बनाया था, ठीक ना। अंग्रेजों ने शिक्षा का जो माध्यम है उसका अंग्रेजी कब बनाया था? सेवेंटी नाइन को जगह अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में बनाया था, ठीक ना। कब बनाया था? अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में बनाया था, ठीक है। चलिए ठीक है, तो किसने क्या कब किया था? अंग्रेजी का माध्यम अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में बनाया था, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं बाबू कि सेंट फोर्ट कि सेंट फोर्ट जॉर्ज किस शहर में है, ठीक ना। अस्सी नंबर क्वेश्चन है बाबू कि सेंट फोर्ट जॉर्ज किस शहर में है, तो आपका एटी का हो जाएगा बी, ठीक ना, मुंबई में। कहाँ है? मुंबई में। एटी का क्या हो जाएगा? बी will answer, Mumbai में, ठीक है। चलिए तो अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम कि भारत की राजधानी दिल्ली किस वर्ष लाया गया, ठीक ना। भारत की राजधानी दिल्ली किस वर्ष लाया गया, ठीक ना बाबू। तो क्वेश्चन है आपका 81 नंबर क्वेश्चन है कि भारत की राजधानी को किस वर्ष कलकत्ता से दिल्ली लाया गया था। भारत की राजधानी को किस वर्ष कलकत्ता से दिल्ली लाया गया था, तो आंसर हो जाएगा बाबू 1911, ठीक ना, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में लाया गया था, ठीक ना। कब लाया गया था? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में लाया गया था, ठीक ना। आपका हो जाएगा डी will be answer, ठीक है। चलिए बयासी नंबर क्वेश्चन एटी टू नंबर कि कलकत्ता किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक ना। क्वेश्चन देखिएगा कि कलकत्ता किस नदी के किनारे स्थित है, 82 नंबर क्वेश्चन, तो इसका हो जाएगा हुगली नदी के किनारे। कहाँ स्थित है? हुगली नदी के किनारे स्थित है, ठीक ना। Option D will be answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि गांधी जी को अंग्रेजों ने प्रथम विश्व युद्ध के में योगदान के लिए कौन सी उपाधि दिया था, ठीक ना। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था बाबू तो गांधी जी ने जो योगदान किया था सैनिकों का या फिर जो भी योगदान दिए थे, तो उस योगदान में उनको कौन सी उपाधि दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा, तो वो दिया गया था कैसर ए हिंद के द्वारा, ठीक ना। तो ये तो बाबू आप लोग को दिया गया था, ठीक ना, कैसर ए हिंद की उपाधि दिया गया था। लेकिन अगर क्वेश्चन करेगा कि गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि कब लौटा दी थी, तो लौटाने का समय था बाबू जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक ना। क्वेश्चन आएगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद गांधी जी निराश होकर कौन सी उपाधि अंग्रेजों को लौटा दिए, तो वो है बाबू कैसर ए हिंद की उपाधि लौटा दिए, ठीक है। Option C will be answer. Option अब क्वेश्चन नंबर 84 है कि स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था, ठीक ना। तो स्वराज पार्टी का गठन 84 का हो जाएगा डी बाबू चित्तरंजन दास ने किया था, ठीक ना। स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? चित्तरंजन दास ने किया था। Option D will be answer. चलिए 85 नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, ठीक ना। बस ऐसे ही आप लोग बने रहिए लाइव सेशन में, ठीक ना। 85 नंबर क्वेश्चन है कि 1938 में सुभाष चंद्र बोस ने किसे हराकर कांग्रेस का अध्यक्ष बने थे, तो वो थे बाबू पट्टाभी सीतारामैया। कहीं है कि नहीं यहाँ पे? हाँ, option D will be answer. Pattabhi Sitaramayya को हराकर कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। लेकिन बाबू घटना ऐसा घटा कि गांधी जी सुभाष चंद्र बोस के जीतने पर खुश नहीं थे और सुभाष चंद्र बोस ने इस बात को ध्यान देते हुए इस पद को त्याग दे दिया और फिर कौन बन गए? पट्टाभी सीतारामैया अध्यक्ष बन गए थे। ठीक, चलिए 86 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि क्रिप्स तनाव के को किसने पोस्ट डेटेड चेक कहा था, ठीक ना। क्रिप्स तनाव बोल दिया हम, क्रिप्स जो प्रस्ताव आया था उसको किसने कहा था कि यह पोस्ट डेटेड चेक है, ठीक ना। तो 86 का देखिएगा, इसको गांधी जी ने कहा था कि यह एक ऐसा चेक है जो आने वाले समय में फेल हो सकता है, ठीक ना। तो क्या बोले थे? पो-, पोस्ट डेटेड चेक कहा था गांधी जी ने। 87 नंबर क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी। 87 नंबर क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी। तो मुस्लिम लीग की स्थापना वो 1906 ईस्वी में हुआ था, नाइनटीन जीरो सिक्स, उन्नीस सौ, नाइनटीन हंड्रेड सिक्स, उन्नीस सौ छः ईस्वी में हुआ था, ठीक है। 88 नंबर क्वेश्चन का ध्यान देते हैं कि महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था, ठीक ना। तो महात्मा गांधी का जन्म हुआ 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था, ये सबको पता होना चाहिए। 89 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुआ था। ये बाबू प्रत्येक history के वीडियो में ये क्वेश्चन आता है, मतलब कि ये वीवीआई क्वेश्चन है, हर कहीं भी आ सकता है, पहले भी कई बार क्वेश्चन आया है। तो कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? तो कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था और किसने किया था? तो ए ओ ह्यूम ने किया था, ठीक ना। 90 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था। तो द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचालीस में प्रारंभ हुआ था। कब? उन्नीस सौ उनचालीस में प्रारंभ हुआ था द्वितीय विश्व युद्ध। <clears throat> चलिए 91 नंबर क्वेश्चन है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का, डू और डाई का नारा किसने दिया था? तो वो थे गांधी जी। 91 का क्या हो जाएगा? गांधी जी ने यह नारा दिया था करो या मरो का, ठीक है। चलिए 92 नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं कि क्या है। 92 नंबर क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे बाबू गोपाल कृष्ण गोखले। कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। और गांधी जी किसके राजनीतिक गुरु थे? तो गांधी जी जवाहरलाल नेहरू के राजनीतिक गुरु थे, ठीक ना। चलिए 93 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन बाबू 1942 में हुआ था। कब हुआ था? 1942 में हुआ था। कब हुआ था? 1942। आपका option D will be answer, ठीक है। दिल्ली चलो नारा किसने दिया था? द दिल्ली चलो नारा किसने दिया था बाबू? सबका आंसर एक ही होना चाहिए, सबका आंसर सही होना चाहिए। ये नारा बहुत ही मतलब कि कई बार करा चुके हैं आप लोगों को पिछले सेशन में। तो 94 का हो जाएगा दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस होगा। क्या होगा? Subhash Chandra Bose, option A will be answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं कि 95, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन था? 1947 में जब आपका भारत जब फ्रीडम हुआ था, जब आज़ाद हुआ था, तो उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो बाबू आप लोगों को बता दें कि 95 में उस समय प्रधानमंत्री था एटली था। कौन आ गया था? एटली आ गया था, लेबर पार्टी का वहाँ से संबंधित था, ठीक ना। लेबर पार्टी से संबंधित एटली आ गया था, ठीक ना।
इसने घोषणा किया था कि भारत को उन्नीस सौ अड़तालीस में आज़ादी देंगे, लेकिन हमारे भारत को कब मिल गया? उन्नीस सौ सैंतालीस में मिल गया। 96 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी रचना है, ठीक ना, किसकी रचना है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, 96 नंबर क्वेश्चन है। तो ये बाबू जवाहरलाल नेहरू का लिखा हुआ बुक है, ठीक ना। चलिए 97 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है, ठीक ना, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो वो भारत का लौह पुरुष कहा जाता है वल्लभ भाई पटेल को, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। जी हाँ बाबू, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनकी विश्व में सबसे बड़ी स्टैचू बनाई गई है गुजरात में 81 82 मीटर का, ठीक ना। आप लोग याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछेगा कि विश्व की सबसे बड़ी स्टैचू, स्टैचू कहाँ है, तो है गुजरात में, और किसकी है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की है। चलिए 98 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत संविधान को कब अंगीकृत किया गया था, अपने अंगीकृत किया गया था। 98 नंबर क्वेश्चन है कि भारत सभा संविधान को कब अंगीकृत किया गया था, तो तो 1949 को। कब किया गया था? 1949 को, लेकिन लागू कब किया गया था? 1950 को, ठीक ना, याद रखिएगा। 99 नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था, ठीक ना, भारतीय संविधान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था, तो आप लोग को बता दें बाबू कि इसका संविधान सभा का गठन उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ था, 1946 में, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ था, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, 100 नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय संविधान के संप्रभुता निहित है, भारतीय संविधान के संप्रभुता निहित है, 100 नंबर क्वेश्चन है, तो वह है राष्ट्रपति में, किसमें? राष्ट्रपति में। तो आइए आप लोग को टॉप 100 बाबू क्वेश्चन खत्म हो गया, टॉप 100 क्वेश्चन खत्म हो गया आज history का, ठीक ना। कल बाबू हम लोग को, अ, ज्योग्राफी का या फिर पॉलिटी का या फिर इकोनॉमिक्स या फिर सोशोलॉजी या हिंदी इंग्लिश का वीडियो लेके जरूर आएंगे, ठीक ना। कोई एक वीडियो आएगा जरूर, आप लोग बताइए कि किस कौन सा वीडियो आप लोगों को चाहिए, ठीक ना। बाबू आप लोग के अकॉर्डिंग के अनुसार हम history ज्योग्राफी पॉलिटी सबका वीडियो डालते हैं, ठीक ना। आई होप कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा ये वीडियो। कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए कि वीडियो कैसा लगा, और जो लोग अभी नया है इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के पास शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक ना। तो thank you so much video को एंड तक देखने के लिए, आप लोग का ही फायदा है, ठीक ना। objective को क्लियर करते रहिएगा, सब्जेक्टिव भी कराएंगे अक्टूबर माह से। Thank you so much.